अब देखे हर चीज किसी ने किसी काम के लिए बनी होती है और हर काम के लिए बने होते हैं कोई ना कोई आउजार गैंग्स अपने काम के लिए शूटर बनाते हैं पर शूटरों के काम के लिए बनी है बंदूक पर बंदूग के बल पर जो जीते हैं वो आखिर बंदूग के बल पर ही मरते हैं उत्तर पदेश का पुरुवांचल शेत्र जाना जाता है अपनी दुर्गत दशा, खुली इंटरनेशनल बॉर्डर और मारधार की परमपरादी नब्दे के दशक में यहां पर ओर्गिनाइज क्राइम का एक ऐसा दौर शुरू हुआ जिसकी पहुंच गली के गुंडों से लेकर पॉलिटिक्स तक आज भी है यह है वाइस काइड टू क्राइम इन इंडिया कासे क्राइम क्रियेटिड विद एमजोन प्राइम ओरिजनल मिर्जापूर मिर्जापूर यूपी के छोटे शहरों में किना जाता है यहां ना ज़्यादा बैपार है ना ज़्यादा मोक्रियां और ना ही ज़्यादा साधन जाहिर से बात है कि इससे आम आद्मी में गुस्सा तुपलेगा और ये गुस्सा जब लड़के एक दूसरे पर निकालेंगे तो यह मुक्कालात से बात नहीं बनेंगी वो ढूडेंगे उससे भी बड़े ओसे ओजार अपराद के ओजार कही होता है बड़े लेवल पर गूलियां जलती है और छोटे लेवल पर साइकेल की चेन और चाकू उस्तरे से भी काम चल जाता है कही बाद और ये सब सीख के अपराद ही स्टीट लेवल से ही अपने क्रिमिनल केरियर का इंटोड़क्शन देना शुरू कर देता है अब चकू छुरी चला कर आप किसी बड़े बाहु बुली की नजर में आ गए तो समझे वो आपको अपनी चत्रचाया में ले लेंगे और उस्तरे से तरक्की करके पकड़ा देंगे दो धाई हजार का से कटा अब देशी कटों का फायदा एक तो यह है कि वो सस्ते हैं और दूसरा यह कि उनको ट्रेक नहीं किया जा सकता कांड गर के मौका ये वारदात पर छोड़गो ना सीरियल नंबर मिलेगा और ना ही कार वह होगी एटीज और नाइटीज के बीच में जो भी आपकी लिंग्स देखेंगे उसमें कटा इस्तमाल हुआ है जनरली एक बार में कटे से एक फायर होता है उसमें त्री 315 या 312 की गोली लगती थी और उसको एक बार में एक लोट करके चलाते थे कभी-कभी डबल बैरल कटा भी लोगों ने उसमें इन्वेंट किया था बिहार में एक जगा है मुंगेर मुंगेर में पहले बहुत सारी ओर्डिनन्स फैक्टरीज होती थी बाद में वो फैक्टरीज बंद हो गई तो वहां के लोग जो की कारिगर थे उन्होंने अपनी शेल फैक्टरीज खोलनी चुपके से दुनिया की किसी भी रिवाल्वर किसी भी पिस्टल को आप मुंगेर में लेके चले जाईए और मुंगेर में उसका मेड इन मुंगेर रेप्लिका तुरंट बनाके वो देते हैं और वो अच्छा काम करता है बाई देवरे नब्बे की दशग में जब तक देश के हर घर में कलर टीवी पहुंचा यूपी की सड़कों पर ओरिजनल एंपोर्टिट तमंचे आने लग गए थे इनकी बनावट पक्की थी, जादा रेंज थी और बहतर रेट ओफ फायर था और तब के स्टेंडर्ड इशू 303 पुलिस राइफल चे कहीं जादा भरोसमन्दी हुआ करते थे पूरी की पूरी मैगजिन उतारने का दौर शुरू हो गया नब्बे के दर्शक में तसकरी के रास्ते AK-47 पूरू अंचल में लाई गई थी पहली बार और इनका फाइदा उठाया है वहीं के कुख्यात गैंस्टर मुन्ना बजरंगेन केलाश दूबे का मर्डर हुआ था 96 में उसमें पहली बार फोट सेवन का यूज किया गया था केलाश दूबे बीजेपी के नेता थे और वो अगले विधायक होने वाले थे तो मुन्ना बजरंगी इसी लिए फेमस जाता हुआ कि पुर्वांचल में पहली यूज की और उसके बाद उसके गिरोह ने लगातार इस वेपन का इस्तिमाल किया पावर का जो हंगर है वो एपन से पूरा होता है और अच्छा वेपन जो है को बड़ा पावर्फुल आदमी के रूप में आपको दिखाता है इस सही निशाना लगाने में समय लगता है प्रैक्टिस भी लगते है पर एके 47 के साथ सिर्फ यह देखना पड़ता है कि ट्रिगर आख की तरफ है और नली किसी और की तरफ है अपर बस आख मून के गोड़ा दबा दिया जाता है 2005 में गाजीपूर के विदाये क्रिश्णमिंद राय की हत्या इसी से की गई थी कम से कम 5 से 6 47 यूज़ की गई थी तीन जीएस यूज़ की गई थी पिश्टल सबके पास एक एक एडिशनल थी और 47 भी एक ऐसी यूज़ की गई थी जो की ड्रम मैगजिन वाली जैसे पिक्चरों में गोल वाली दिखाई जाती है सौ राउंड पे अधिक फायर करने वाली वो यूज़ की गई थी गैंग्स ये सारे आउज़ार इस्तमाल करते थे पहले हम रियल टाइम में सुनते थे हमापस स्टोर करने के लिए या उसके लिए दिखाई अब हाथ में मोबाइल है उसमें तार निकला हुआ है हम उसको सुन रहे हैं, एक हाथ में रिकॉर्डर है, उसका एक परिलर उसमें लगा रखा है, उससे रिकॉर्ड कर रहे हैं, तो सामने वाला यह समझ जाता था था कि यह फोन रिकॉर्ड किया जा रहा है, किसी का फोन ही रिकॉर्ड कर रहा है, इसे बिक्कते होती थी। अब सेल्फोन के आने से दुनिया और करीब हो गई पर 1998 में शूटर श्रिपकाश शुकला के करीब आई सिर्फ स्टेफ श्रिपकाश का खौफ इतना जादा था कि मीडिया ने ये चापना शुरू कर दिया था स्रिपकाश शुकला का शुट आउट 23 सितंबर 1999 को दिल्ली के करीब गाजियाबाद में हुआ था जब हम लोग उसको इंटिसेप्ट करने की कोशिश कर रहे थे उस समय हम लोग को यह पताया गया है स्रिपकाश कर दोड़किए साब असने प्लास्टिक सेजरी कर वा था कि साबस्ने बड़ी बड़ी दादी ने बनुब अलग पहचान पाना मस्को विह बन फोटोग्राफ अनली एक फोटोग्राफ थी गरदन उसमें स्रिपकाश शुकला थी और रस्त अध पोसनीज उस स्रिपकाश के अनकाउंटर के बाद गैंक्स को स्टी एफ के सर्विलांस का पदा चला और वो चुकन ने हुए लड़के सर्विलांस से बचने के लिए जितनी तर्की में लगा सकते थे लगाने लग गए मगर सर्विलांस जारी रहा मुंबई से ले करके कलकता तक जा करके शूट आउट किया था एक बार एक यूनिल शुरू हुई सर्विलांस के टेकनीक में हम लोग माहिर हो गए फोन पैरलल पर सुनने लगे लोकेशन मिलने लगी और हमारे लिए आसान हो गए एक बार हमको अगर लोकेशन लगातार मिलने लगे तो यह मेटर नहीं करता कि हम 500 लोग हैं कि 5 लोग हैं STF को UP के शूटर्स गिराने के लिए सर्विलांस के साधन भातियार और खुली छूट दे दी गई थी और इसलिए पूरवांचल में क्राइम काफी हद तक कम हो गया है पर और और्गिनाइज क्राइम को रोकना इतना असान नहीं है ये गैंक्स मशीन की तरह काम करते हैं जिनका होता है एक ही काम करने का तरीका और एक ही चलाने वाला बाकि सब सिर्फ काम निकालने के ओजार है जिस दिन जो काम आना बंदो गया है उस दिन उसको निकाल भेंगा मगर इस काम को कोई चल के या दोर के नहीं छोड़ता छोड़ता है तो सिर्फ अर्थी पे चड़के देखे कितने कमाल की बाइद है